हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आज अगर देखें तो पाँच दिसंबर है और ये RCF का तीन महीने का चार्ट है, तीन महीने का काफ़ी लॉन्गर टर्म चार्ट है। तो इसके अंदर एक साल दर साल मल्टी ईयर ब्रेकआउट की सिचुएशन देखने को मिल रही है, इसलिए मैंने इस चार्ट को पसंद किया और कंपनी भी काफ़ी अच्छी है। तो यहाँ पर देखें तो सबसे पहले तो ये जो पिछले 2017 का यहाँ पर अगर आप लो देखें, हाई देखें तो उसको तो ऑलरेडी इसने एक बार कर चुका है और इसका करंट मार्केट प्राइस एक सौ चौबीस रुपये के आसपास चल रहा है। अब इसको जो है इसको ये इसका जो दूसरा टारगेट मतलब कि ये एक सौ बत्तीस रुपये का एक हाई था उसको पार कर करना है। और अभी इसने वही रिसेंटली एक सौ अट्ठाईस रुपये का हाई तो बनाया दिया बना दिया था। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात है कि वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा स्पाइक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछले साल के मुकाबले ये मल्टी ईयर चार्ट है और 2004 से 2008, 2012 आप देख सकते हैं कि सबसे ज़्यादा वॉल्यूम अभी है इसके अंदर। तो इसीलिए मुझे चार्ट अच्छा लग रहा है। इसका फंडामेंटल भी हम देखेंगे। इसके अंदर देखें तो ये इसका ऑल टाइम हाई है जो कि डेढ़ सौ रुपये के आसपास है। डेढ़ सौ रुपये यहाँ पर आप मैं लिख देता हूँ। तो इसके अंदर एक ब्रेकआउट एक्चुअली तो हो ही चुका है विथ गुड वॉल्यूम। तो इसके अंदर एक बाइंग अपॉर्चुनिटी अच्छी खासी दिख रही है। ये इसका जो है लो को इस हाई को पार कर लिया है। अब बस ये एक सौ बत्तीस को जब ये पार कर लेता है तो ये डेढ़ सौ तक तो आराम से जाता है। लेकिन मुझे तो ऐसा लग रहा है कि ये डेढ़ सौ प्लस भी हो सकता है, क्योंकि जब आप इसके फंडामेंटल देखेंगे तभी आपको इसके अंदर यकीन होगा। तो इसके अंदर देखें तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि मैं आपके लिए ऐसा बेहतरीन स्टॉक्स ढूंढ कर लाता हूं, तो आप अगर वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको लाइक और शेयर ज़रूर करते जाइए अपने सारे ग्रुप्स के अंदर। मैं ईमानदारी से अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगे तो आपके अपने व्हाट्सअप ग्रुप्स है, फेसबुक ग्रुप्स है, या भी जो भी आपके फ्रेंड सर्कल जो कि शेयर बाजार से जुड़े हुए हैं उसके साथ आप मेरा चैनल को सब जो है शेयर कीजिए और आप भी इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि हर रोज़ जो कि मैं अपनी नई वीडियो मेरी अपलोड हो तो आपको उसका पता चल जाए। तो चलिए इसका फंडामेंटल देख लेते हैं हम। तो ये अगर आप देखें तो यहाँ देख सकते हैं आज बाज़ार के अंदर थोड़ी सी गिरावट है, लेकिन फिर भी ये शेयर जो है थोड़ा सा फ्लैट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये RCF और ये मैं बीएसई की वेबसाइट के ऊपर आपको लेकर आया हूँ। इसके फंडामेंटल देखकर आप चौंक जाएंगे। मुझे कंपनी बहुत अच्छी लग रही है क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और थोड़ा सा मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ। ये एक स्मॉल कैप कंपनी है, सिर्फ इसका मार्केट कैप है छः सात हज़ार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है इसका। और यहाँ पर अगर देखें तो इसका जो फाइनेंशियल मैं आपको दिखाना चाहता हूँ फ्रेंड्स, क्या वाकई में ये कंपनी बेहतर है या क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट है। तो यहाँ पर देखें तो ये पिछले सितंबर में और इस सितंबर के क्वार्टर में कितना फ़र्क है इसके प्रॉफिट में। मैं रेवेन्यू की बात करूँ तो पिछले साल छब्बीस सौ करोड़, इस साल पचपन सौ करोड़, मतलब कि ये तकरीबन तकरीबन डबल से भी ज़्यादा रेवेन्यू, वेरी गुड इसको हम कहेंगे। इसका जो नेट प्रॉफिट है ये अगर देखें तो ये भी डबल एक सौ सोलह करोड़ से ढाई सौ करोड़ रुपये हो गया है। और ये कंपनी में आपको बना बता दूं कि इसका जो फुल फॉर्म है ये राष्ट्रीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स, तो ये केमिकल भी बनाती है कंपनी और जो है फर्टिलाइज़र भी बनाती है। और आप सब जानते हैं कि केमिकल्स कंपनी को काफ़ी बेहतर इसके अंदर जो है बेनिफिट मिल रहा है इस साल। तो बस यही है केमिकल कंपनी थी जो कि बाकी है और इसको भी अच्छा खासा बेनिफिट मिल रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर ये अपने इस मार्जिन को अगर ये सस्टेन रखती है, जैसे कि मुझे लग रहा है कि सस्टेन रख सकती है, क्योंकि अगर आप देखें तो प्रॉफिट ऑलरेडी डबल हो चुका है या डबल होते पिछले तीन क्वार्टर में अगर आप देखें तो इसका प्रॉफिट जो है वो ढाई सौ करोड़, तीन सौ करोड़ पिछले साल के मुकाबले डबल हो रहा है, तो काफ़ी बेहतरीन है। और यहाँ पर देखें इसका ईपीएस कितना है, तो ये साढ़े चार रुपये पिछले क्वार्टर में साढ़े पाँच रुपये, तो मतलब कि अगर छः महीने का ईपीएस दस रुपये है तो पूरे साल का बीस रुपये के आसपास आ सकता है। और इसका करंट मार्केट प्राइस केवल एक सौ चौबीस रुपये है, तो केवल सिक्स के पी के ऊपर ये अवेलेबल है। केमिकल कंपनी, बेहतरीन केमिकल कंपनी है ये। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि सिर्फ आप इसको अगर आठ का पी दे तो भी इसका भाव जो है एक सौ साठ रुपये, जो कि इसका प्रीवियस हाई था एक सौ पचास रुपये यहाँ तक भी जा सकता है। और अगर इसको दस का पी दे तो ये दो सौ तक भी जा सकता है। और टाइम फ्रेम जो रहेगा थोड़ा सा सिक्स मंथ टू एक साल के आसपास रह सकता है, या फिर उससे पहले भी इसका भाव वहाँ पर जा सकता है। तो ये मैंने आपको फंडामेंटल बताए। अब वापस से हम चार्ट में जाते हैं। ये इसका थ्री मंथ चार्ट है और अब इसका वन डे चार्ट में मैं आपको दिखा देता हूँ। और इसके अंदर देखें तो इसका शॉर्ट टर्म टारगेट और लॉन्ग टर्म टारगेट वो सब मैं बताऊँगा। तो जो लोग शॉर्ट टर्म में इसके अंदर इन्वेस्ट करते हैं, ये इसका डेली चार्ट है सबसे पहले तो। तो यहाँ पर देखें तो एक अच्छी खासी एक रैली आई थी, ये डेली चार्ट के अंदर अच्छा खासा वॉल्यूम रहा। और यहाँ पर ये वॉल्यूम कुछ छोटा मोटा नहीं है, पाँच करोड़ शेयर के आसपास, साढ़े पाँच करोड़ के आसपास इसके अंदर ट्रेडिंग हुआ था। आज भी अगर देखें और तो इसके अंदर यहाँ पर अगर सवेरे का टाइम है तो अच्छा खासा वॉल्यूम बना हुआ है। और यहाँ पर अगर <clears throat> देखें तो एक्चुअली यहाँ पर अगर देखें तो इसके अंदर जैसे कि एक सौ चौबीस रुपये के आसपास है, तो सबसे पहले यह आप दो चीज़ इसके अंदर कर सकते हैं, जो कि इसका पिछले जो यहाँ पर मैं मंथ ऑन मंथ को दिखा देता हूँ, इसका जो ये हाई है एक सौ बत्तीस रुपये, जब ये इसको क्रॉस करे तो अब आप इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। और एक सौ बत्तीस रुपये का जब ये क्रॉस करता है तब इसको अंदर आप बाइंग कर सकते हैं। और सबसे पहला टारगेट एक सौ पचास रुपये, उसके बाद एक सौ सत्तर रुपये और फाइनली टारगेट दो सौ रुपये। ये दो सौ रुपये का टारगेट थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए हो सकता है, छः महीने, नौ महीने या साल भर के लिए। लेकिन एक सौ पचास रुपये का टारगेट हो सकता है कि पंद्रह दिन में आ जाए, एक महीना लगे या दो महीना लगे, शॉर्ट टर्म में भी आ सकता है। जब ये एक सौ बत्तीस को क्रॉस करेगा तब तो ये एक हफ्ते भर में भी आ सकता है। और या फिर आप दो चीज़ें कर सकते हैं कि या आप दो टुकड़ों में इसको बाइंग करें कर सकते हैं, या तो आप करंट मार्केट प्राइस जो कि एक सौ चौबीस रुपये के आसपास है तब बाइंग करें, और उसके बाद जब ये एक सौ बीस से एक सौ पंद्रह रुपये के बीच आता है तभी इसके अंदर बाइंग कर सकते हैं। और स्टॉप लॉस जो मैं आपको सजेस्ट करूँगा इसके अंदर थोड़ा सा डीप सजेस्ट करूँगा, स्टॉप लॉस जो है एक सौ दस रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस लेकर चल सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर देखें तो ये जो ये लॉन्ग कैंडल यहाँ पर ये बनी थी तो उसका जो हाफ है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर अच्छा खासा वॉल्यूम था, तो जो इसका जो हाफ है उससे थोड़ा सा नीचे एक सौ दस रुपये, एक सौ बारह रुपये के आसपास का आप स्टॉप लॉस लेकर अपने हिसाब से स्टॉप लॉस लेकर इसके अंदर चल सकते हैं। और जो भी ट्रेड ले, अगर आप लेना चाहते हैं इसका, अगर इसके अंदर बाइंग करना चाहते हैं, अगर आप ट्रेड लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा छोटा मतलब कि छोटी क्वांटिटी में ले, बाकी आपको जो भी ठीक लगे उतना ले। और स्टॉप लॉस ज़रूर मैं आपको जो बताता हूँ वो स्टॉप लॉस को हमेशा आप याद रखें। और टारगेट को भी मैंने आपको बता दिया। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर फ्रेंड्स कि ये वीडियो एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, और जो भी आप करें उससे पहले अपनी रिसर्च जरूर करें और उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंग डिसीजन ले, डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। So thank you for watching this video.